हलो गुड मॉर्निंग स्वागत आपका मेरी चैनल हेर सुलूशन पे मेरा नाम है सौरवर्मा और मेरा अकैडमी है हेर सुलूशन के नाम से हम लोग यूट्यूब पे बहुत सारे कॉर्सेज लेके आते हैं और अभी मैं चला रहा हूं फ्री कोर्स जिसमें हम हेर स्टारिंग स हम सिखाने वाले हैं कर्स में मैंने बहुत अलग-अलग पैटर्न है वो सिखाने वाला हूं सबसे पहले मैं आप लोगों को लिख के दिखा दिता हूं कि कितने पैटर्स का नाम है जो कि हम सिखा रहे हैं आप लोगों को तो रेडी आप लोग सीखने के लिए तो सबसे पहल टॉंग कर्स फिर आएगा आरन कर्स फिर आएगा बीच वेव कर्स फिर आएगा हॉलीवुड वेव झालब कर्स फिर आएगा इन वेवस फिर आएगा इन्वर्ण औप अवस के अMost सबत्स फिर आएगा और आएगा खेंक सबता कमक्यों टॉमक्ति पून्ब येश्सरार कमक्यों यह सब तरह के कोर्व मैं सिखाने वाला हूं next फुछ वीडियो में प्रेट क्योंकि अगर मैं सारे एक ही वीडियो में सिखा दूंगा तो विडियो बहुत लंबा हो जाता है और मुस्ट एक घंटे से जदा से लंबा हो जाएगा तो मैं सोच रहा हूं कि अगर आपको कुछ क करके वितासकता हूं, दोनों या तीनों नहीं वितासकता, तो maximum क्या हो सकता है, यह एक में हो जाएगा, फिर Hollywood wave पूरा करके दिखाऊंगा आपको, कैसा दिखता है, beach wave अलग होते हैं, iron curls अलग होते हैं, tong से जो हम curls करते हैं, वो अलग होते हैं, तो आप सब लोग ready हो, तो directly चलते हैं डमी पे और वहां पे आपको दिखाता हूँ कि कैसे कर्स होते हैं मेरे पास जो डमी है इस पर मैं करके दिखाने वाला हूं कर्स तो मैंने जो मेरा होट टूल का टॉंग है वो ले लिया है इससे करूंगा और आप देखते रहिएगा कैसे करने वाला हैं मेरे पास कुछ हेर स्प्रेय भी है जैसे कि यह ट्रेस में की है नंबर फोर इसका होल्डिंग पावर है फिर उसके बाद मेरे पास और मेरे पास silhot है जो कि shoscoff की है इसका हम पावर अच्छा है ड्रेस में है इसका हम हूल्डिंघ पावर फोर का है और मैं यूज कर रहा हूं Osis Shoscoff जिसका हम अच्छा है एंड एक شाइन स्प्रे यूज कर रहा हूं जिसको बोलते है ग्लैम मिस्ट जो की है वेला की इसका होल्डिंग पावर वन है इमी ओके और जो मैं टॉंग यूज कर रहा हूं वो है होट टूल प्रफेशनल की इसका टेंपरेचर मैंने रखा है 400 फेरनाइट तो सबसे पहले हम लोग सेक्शनिंग कर लेंगे जो की बहुत जरूरी है पहले कि डमी आपको फेस करके दिखा देता हूं इस तरीके से हम लोग सेंट्र सेंट्र पार्टेशन और यह उपर करेंगे यहां पर देखेंगे सेंट्र पार्टेशन इस तरीके से उगा मैं यहाँद जो कॉइंखन है वह यूज कर रहा हो नीटल वाला ठीक है central destruction के के बात हम लोग करेंगे रेडियल सेक्शन रेडियल सेक्शन निकाल सकते हैं एकदम स्टेट वर्टिकल लाइन इस तरीके से इनको क्लिप कर दूंदा आगे की तरफ सेम तिंग इधर भी मुझे रेडियल सेक्शन ही निकालना है ऑपोसिट डिरेक्शन में परफेक्टली स्टेट लाइन तो यह जो हेर कर्स है यह टॉंग कर्स दिखा रहा हूं जो कि हमारी सबसे पहली केटर्गरी है इसमें कॉम करूंगा अच्छे से और सेंट्र पाटेशन से डिवाइड कर सकता हूं या फिर आप क्या कर सकते हो हैड डाउन करेंगे और यहां पर इस तरीके से एक पतला सेक्शन ले सकते हो ऐसा एकदम स्टेट लाइन ओके इन बालों को मैं ऊपर टाई कर दूँगा आप सबको दिख रहा है अच्छे से राइट या और जूम कर दो थोड़ा यहां पर हमें इसको इवन सेक्शन में डिवाइड कर लेना है जैसे की सेक्शन वान सेक्शन 2 सेक्शन 3 सेक्शन 4 एंड सेक्शन 5 ओके तो यह मैंने अलग किये थे इस तरीके से 5 सेक्शन में मैंने इसको डिवाइड कर लिया है सबसे पहले अगर आपको रूट्स पे यहां पे अगर क्लाइंट को चाहिए बाउंस ज्यादा तो आप क्या कर सकते हो इनको बैक यहां करेंगे स्प्रे कर देंगे कोई भी बीडल लगा सकते हैं मैं यूस कर रहा हूं मानलों ट्रस में तो प्रेकिया देन वेट किया बाकी बालो को क्लीन किया अभी जब भी करने हैं दो तिन चीजों का ध्यान रखे सबसे पहले बालों में कर ले शाइन स्प्रेय एड ताकि हमारे बालों में शाइन आ जाए ध्यान से देखिएगा शाइन स्प्रेय आइड करने के बाद बुल स्प्रेय हेर स्प्रेय अभी मैं इसको कर लूँगा कॉम अच्छे से कॉम कर लूँगा अभी मैं यूज कर रहा हूं मारा टोंग अभी आप एक चीज कर सकते हो विध ये जो हमारा क्लैंप है इसके साथ भी कर सकते हो सब्सक्रेंप ग्रकार सकते हो तो मैं आज जो है विदाउट लेंप यայिक ऐसकानी दोभी से एक सिखाने वालो साइए उसके बाद विद chutले विद सिखेंगे विद ग्लैंप हमने इस तरैके से बालों को पकड़ा घुमाया अब देखिए मैं move करता जा रहा हूँ, उपर की तरफ जा रहा हूँ, यहाँ पे बालों को पकड लिया, यह जो ends है, यह ऐसे घुमते जाएंगे और अंदर आते जाएंगे, हमारे clamp के अंदर, और safe रहेंगे, आपको 10 से 12 सेकेंड ऐसे रखना है, wait करना है, आप चेक कर सकते हैं, इस तरीके से बालों को टच करके, जैसे ही आपको लगता है, अगर बाल हो चुके हैं, आपको ऐसे, move कर देना है, निकाल दोना है, देखिए, दुबारा देखिएगा, मैं यहाँ पे जो मेरा clamp है, वो नीचे की साइड रख रहा हूँ, फिर से दिखा रहा हूँ, इसको इस तरीके से, जितना आप ये hair पास में रखेंगे, मैं move करता जाओंगा hair को, हलका हलका देखिए, open किया, move किया, फिर से थोड़ा clamp, open किया, move किया, फिर से, यहाँ पे, बिल्कुल पास पास में रखें hair, जादा gap नहीं होना चाहिए, यहाँ पे, फिर से, move किया, hair को पास में लेकी गया, अगर यहाँ पे बाल निकल रहे हैं, तो इसको पकर के रखें, ताकि निकले नहीं, टाइट रहें, ये वाले बाल, ends जो है, इस तरीके से, गरम है, हो जाते हैं बाल, उसी तरीके से इसको आप निकालना शुरू कर सकते हैं, जैसे ही हमारे, जो वेव है, वो हो जाते हैं, आप इसको पकड़ के रख सकते हो थोड़ी देर, जब तक ये ठंडे होते हैं, जैसे ही ठंडे हो जाएंगे, उसके बाद इस यह हमारे कर्ल्स हैं जो हमने किये हैं अभी नेक्स सेक्शन मैं कॉम करूंगा हम लोग स्प्रे कर देंगे पहले थोड़ा स्प्रे किया मैंने हेर स्प्रे कॉम किया बालों को पहले मैंने क्लैंप नीचे रखा हुआ था इस साइट राइट उसी तरीके से यह भी करूंगा यह वाले जो हैं वह हम ऑपोजिट डिरेक्शन में करेंगे देखिए यहां पे रखा क्लैंप मूव किया इन बालों को निकाला घुमाया थोड़ा क्लैंप ओपन किया फिर से घुमा दिया फिर क्लैंप ओपन किया बाल थोड़े पुल किये फिर घुमा दिया यहां पे गैप नहीं आना चाहिए फिर क्लैंप ओपन किया घुमा दिया इससे क्या होगा एक तो बालों में फिनिशिंग आती जा जाएगा जो हमें वेव पैटन चाहिए तो यहां पर ज़्यादा ग्याप नहीं होना चाहिए उसी तरीके से जैसे हमने पहले कर्ल्स किये हैं अगर वेट हैं तो वेट करें कि हमने हेर स्प्रे किया है थोड़े वेट हो सकते हैं उससे नमी सी लगेगी गिले तो नहीं लगेंगे सब्सक्राइब दस से बारा सेकेंड हम गिन सकते हैं छे साथ आठ नव दस ग्यारा बारा ओके इसको इस तरीके से मैं खोलना शुरू कर दूंगा और अगर आपको लगता है इनको पकड़ के यहां पर इन पर भी यह तकि इस तकि यह और लास्टिंग रहें जल्दी से ना खूलने सी बस स्प्रे करने के बार मैं जादा लॉंग लास्टिंग हो जाते हैं तो इस ऐड के बाल जो है उस करके बताता हूं वह दो सेकशन अलग रखोंगा पहले हम कर रहे थे इस साइड रइट हमारा जो क्लैम था वो newer लाउपन इस बार हम ऊपर रखेंगे 3000 को सबसे पहले हम है ऌसे मैं इस बार औसिस की यूज़ कर रहा हूं आपको सब ब्रैंड की जो हेर स्प्रेय है वो लगा कर बता दूंगा ताकि हमें समझ में आ जाएगा रूट्स पर थोड़ा बैक कॉम कर देंगे ताकि वो बालों को होल्ड करके रखें अभी इस बार मैंने जैसे बताया क्लैंप उपर रहेगा हम लोग घुमा रहे हैं बालों को उसी तरीके से देखिए राइट फिर थोड़ी दे रखेंगे फिर खोलेंगे घुमाएंगे उसी तरीके से बालों को ले आएंगे फिर क्लैंप को खोलेंगे मूब करेंगे हेर को फिर बालों को गुमा देंगे थ्यान से फिर क्लैंप ओपन करेंगे उसी तरीके से हमारे जो बाल हैं वो अंदर जा रहे हैं देखिए मैंने पकड़ा अगें सेम तिंग तो हमारे यहां पर बाल ऑबरलैप और यह बाल सारे अंदर जा रहे हैं बिलकु सोफ्ट थोड़ा सा ध्यान से इस क्लैम को खोले जादा ना खोले अगर जादा ओपन कर लेते हो तो सारे बाल निकल सकते हैं इसलिए बोल रहा हूं कि थोड़ा सा ओपन करें और सोफ्ली एकदम खीचें इसको को पुल करें जादा मत पुल करें आप देख पा रहे हैं उसी तरीके से थोड़ा वेट करूंगा दस सेकंड से बारा सेकंड तक बालों को चेक करता रहूंगा जैसे ही हो जाते हैं इसको मैं इस तरीके से ओपन कर दूँगा आप बालों को पकड़िए उसी तरीके से मैंने जैसे बताया था पकड़के इन में आप कोई भी हेर स्प्रे एड़ कर दीजिए यहां पर इसके अंदर तो क्या होगा जो इसका होल्डिंग पावर है वो डबल हो जाएगा एक तो हमने पहले स्प्रे करके कर्स किये और अभी इसको उसी शेप में रखेंगे जहां पर यह है तो पहले क्या हुआ पहले हमने इस साइड किये ताकि यह बाल अंदर की तरफ टरन हो यह हमने आउट की तरफ यह पहले क्लैंप नीचे था तो इन था यह क्लैंप ऊपर था तो आउट था तो दोनों ओपोसिट डिरेक्शन में इस तरीके से कल्ज आएंगे ऐसे एक और करके बताता हूं इस साइड के जो दोनों है और यहां पे और इसमें थोड़ा फरक है यह थोड़ा उठा अब बैक कॉम करेंगे इसमें हेर स्प्रेय लगाएंगे शाइन स्प्रेय मैंने पहले सब में लगा दिया था फिर सारे बालों पे हों पर लगा दूंगा कॉंब कर लूंगा अभी टॉम का जो क्लैंप है वह उपर रहेगा इस तरीके से मैंने मूव किया और बालो को इस साईड ले आया अब यहां पर एक ही कर्व है घुमाया फिर से मूवग किया बालो को यहां पर ले आया अभी two कर्ण्ज हो गए ठीक है देखते जाएए मैं मूव करूंगा फिर ले आऊँगा अभी तीन कर्ण्ज हो गए जो पैटन है वह बढ़ रहा है क्योंकि हमारे बाल जो है क्लाइंट के वो लंबे हैं कि अ कि उसी तरीके से यहां पर वेट किया दस से बारा सेकेंड वान तू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टैन इलेवन त्वेल अभी इसको इस तरीके से बिल्कुल सौफली इसको ओपन कर लेना है और एंड्स को पकड़के अराम से उपर लेया आना है वैसे ही जैसे हमने पहले किया था यहां रखके हम हेर स्प्रे उठाएंगे हलका सा हेर स्प्रे करेंगे इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे क्योंकि करल जो गरम थे तो वह अपनी शेप ले लेंगे अभी देखिएगा चसी सी दर रिजल्ट अभी बिफोर एंड आफ्ट यह फर्स था यह सेकींड था अब डिफरेंस दे लंबी होने की वज़े से यह खुल रहे हैं तो यह खुलेंगे यह जादा टाइट रहेंगे अभी यह लास्ट सेक्शन यह भी आपको करके बताऊंगा मैं उसी तरीके से पहले लगाएंगे इस पर शाइन स्प्रेट और फिर करेंगे हम देखिए शाइन स्प्रेट लगाते ही शाइन आ जाता है बैक कॉंब थोड़ा बैक कॉंब करेंगे ओके इस बार मैं ले लिता हूं यह वाला हीड़ स्प्रेट और बाकी सारे बालों में भी स्प्रे कर लेता हूं और फिर कॉंब कर लूँगा उसी तरीके से हमें करना है जैसे मैंने बताया था उस साइड हम क्लांप ऊपर रखेंगे थोड़ा मूव करूँगा थ्यान से देखीगा क्लांप ओपन करूँगा हलका से ऑपन करना है इस अचींद कर्ल फिर से मूव करूँगा थर्डर कर्ल फिर से मूब करूंगा फॉर्थ कर इसी तरीके से जो कर्ल्स हैं वो बढ़ते जाएंगे येस फिफ्थ कर्ल जैसे ये फिफ्थ कर्ल हो जाता है मैं दस से बारा सेकंड तर गिनूंगा वान टू थ्री फॉर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टैन एलेवन ट्वेल और इसको उसी तरीके से ओपन कर दूंगा देखिए अभी इसको पकड़ूंगा यहां पर इसमें भी उसी तरीके से हम लोग स्प्रेय आइड कर देंगे प्रेय करने के बाद वेट करेंगे क्योंकि जो कर्ल्स थे वो गरम थे थोड़ा वेट करेंगे वन टू टू सेकिंड फिर इसको छोड़ देंगे चसी है हमारे आज के कर्ल्स कैसे लगे आप लोगों को जो की हमने बनाए हैं टॉंग से रोड से बनाए हैं इसके आगे प्लास्टिक रहता है यहां पर ताकि आप बालों को जब घुमा रहे हो तो इसको पकड़ सकते हो तो आपका हाथ नहीं जलेगा समझ में आया आप सबको राइट तो मेरा एक्चली बताने का मतलब यही था कि हम जो क्लास ले रहे हैं उसमें हम सिखा रहे हैं हेर कर्स कैसे करते हैं तो आज हमने इसमें यूज की थी अलग-अलग हेर जो स्प्रे हैं वो है शौसकॉफ की दो से तीन जो है वो शौसकॉफ की यूज की है और एक हमने ट्रेस में की यूज की है तो मैंने सब करके बताया है इसी लिए ताकि आप भी सीख सको नेक्स्ट वीडियो में मैं टौंक सिखाने वाला हूं दूसरा जो हमारा पार्ठ है जो की है आइरे आइरें कर्स, इसके बाद वोरा वीडियो आएगा आरइं कर्स के उपर, ओके रेडी रहिएगा देखने के लिए आयरें कर्स ज़लदी खाउंगा, तो आज के जो टॉंक कर्स थे आप लोगों को कैसे लगे वीडियो को लाइक शेयर करके बताईएगा और जो लोग पहली बार आ रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल का आइकन जरूर दबाईएगा हमारे कुछ कोर्स चलते रहते हैं जैसे की एकस्टेंशन का है अगर आप जोइंग करना चाहते हो तो नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल मैसेज कर सकते हो अदर्वाइज हमारा एक इंस्टाग्राम पेज है उसको भी फोलो करें उसमें मैं काफी सारी चीज़े अपलोड करता रहता कौन से नए कोर्स आ रहे हैं कौन से टिप्स हैं हेर टिप्स के बारे में क्या क्लासिस चल रही है उसके बारे में तो आप लोग जुड़े रही हैं हमारे साथ नएनी वीडियोस देखने के लिए और आज के लिए इतना ही फिर मेरता हूं नेक्स वीडियो में तब तक के ल झाल झाल झाल